मंचपर असी आदर्या चंद्रमोहन ठाकुषा उपाध्या जी और गाड़रवारा में पधारे अलग-अलग शेत्रों के अलग-अलग प्रोफेशन के सभी रिस्पेक्टेज बाजन सर्माइब का वेलकम करती हूँ और आपको धन्यवाद देती हूँ कि आज आप गाड़रव प्रोफेशन में कैसे जाना है, क्या काम होता है, क्या responsibilities होती है और क्या opportunities होती है, सभी जानी है, जानी है कि नहीं, काफी कुछ जाने को मिला, तो इस session का यही उद्देश था, कि घर पर हम रहते हैं, स्कूल जाते हैं, तोड़ा बहुत internet देखते हैं, पर इतना जादा हम यह कि एक शेत्र को ही देख रहे होते हैं, डॉक्टर को, इंजिनियर को, तो लगता है, वही option हमारे पास है, पर इस session का उद्देश में ली यही था, कि आपको हम यह बता पाएं, कि अलग-अलग शेत्र आपके लिए थुले हुए हैं, जैसे सबसे पहले मैंडम ने कहा होती है कि क्या मेरा inclination है, क्या मेरा interest है कि जहां मैं जाँ, मेरा जो जॉब है, मैं 2019 batch IS हूँ, तो मैं जब स्कूल में थी, तो ऐसे ही, around 8-9 standard में, कलेक्टर गुपाल सर, विकुण श्रवास्काव सर्थे, वो आये थे मेरे स्कूल में, एक किसी function के TDS पनकर, तो तब मैंने उनको दे करने को मिलता है, और वो देख करके मुझे बहुत अच्छा लगा था. बट्व को जब मैंने इए OR 12 के बाद तो मेरा अच्छी कॉलेज में सिलेक्शन नहीं हो काया, मेरा IIT थे, NIT नहीं हो काया, तो तो फिर मैंने अपने भोपाल में जो जो ऐवेलिबल था, उसमें मैं आ मेरा जो पहले का जो एत्माइन काला द्रीम था उस पर मैंने उसके दिलेटेड पढ़ाई करने शुरू की यूपीएस के बारे मैं जाना और थर्ट पोर थियर में उसके साथ पढ़ाई करके एक्जाम मैं दिया तो इस जॉब के बारे में सर यहां पर वेट हैं तो सर आपको बताएंगे इस जॉब में क्या-क्या आप और कर सकते हैं क्या-क्या उप्रिशनेटीज हमारे पास होती हैं मैं बस दो चीज़ें आप लोग को बताना चाहती हूँ फर्स्टीज है वेरी इंपॉर्टन इस ताइम मैनेश्मेट जितने भी लोग यहां पर बैठे हैं मंजपर रासी हैं जो उधर हैं हम सभी के पास दिन के चौबिस घंटे ही होते हैं हमारे पास resources अलग अलग हो सकते हैं family conditions अलग हो सकते हैं family background अलग हो सकते हैं mentality अलग हो सकते हैं लेकिन time हमारा सब का same ही होता है तो हम कैसे उस चौबिस घंटे को अच्छे से capitalize करें use करें यह हम पर depend करता है और आजकर social media की बात है media internet की बात है तो जो असर ने बताया था कि इस पे time waste होने का जादा चांस है आप खोलोगे कोई video motivation वाला उसके बाद कोई recommendation आएगा तो फिर आप कोई song का video देखने लग जाओगे उसके बाद कोई game का recommendation आएगा तो उसको download कर लोगे तो my thing is to you कि time management बहुत जादा जरूरी है जितना भी समय हमारे पास है आप अभी जैसे अगर आप 9th में हैं आप 10th में हैं 11th में हैं ये life के foundational years हैं अगर अभी आपने इस समय का सभी उपयोग किया सही time to manage करना मदब एक routine बनाना जैसे आप रात को सो रहे हैं उसके पहले decide कर लो कि कल के दिवस में मुझे क्या क्या पढ़ना है मैं इसके इतने समय में स्कूल जाओगी इसके बाबस आ कि मैं coaching जाओगा या घर पे पढ़ाई करूगा यह time to manage करना बहुत जुदी है अगर आप यह कर लेंगे अगर अपना एक-एक minute या एक घंटा अप अच्छे से plan कर लेंगे तो सबसे जादा output निकालना बहुत आसान हो जाएगा and second चीज जो मैं बताना चाहती हूँ वो यह है कि केवल academic पढ़ाई वही important नहीं होती है personality overall develop करना is very important तो उसके लिए at school level आपकी जो भी अलग-अलग competitions होते हैं जैसे painting हुआ, dance हुआ, speech, debate और बहुत सारे opportunities school में हमें मिलती हैं तो उन सब में हमें विल्कुल आगे होके हिस्सा लेना चाहिए ठीक है, and apart from पढ़ाई आप सब कोई न कोई एक अपनी hobby develop करनी चाहिए क्योंकि पढ़ाई के बार भी एक time के बार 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 किताबे यहीं सारी चीज़ तो एक घंटा दिन का या एक बिर घंटा आप कुछ ऐसा करिए जो आपको करने में बहुत आनदा आता हो जैसे आप बार खेलने जा सकते हैं, आप योग कर सकते हैं, आप एक्सराइस कुछ कर सकते हैं, जिम जा सकते हैं, whatever is possible, whatever you like, but किसी एक चीज़ को अपना होबी की तरह develop करिये, ताकि आपका स्ट्रेस भी दूर रहेगा और आप अपने पूरे बाकी के अच्टेपिस को इंटेस के साथ परफाएंगे. So, आप बहुत समय से बैटे हो, जूख भी बहुत आगी होगे और अभी स्वर को हम सुनेंगे. So, thank you so much everybody for coming and I thank everybody on stage for taking time out from their busy schedules to be here in Gardalwara. Thank you so much.